हेलो दोस्तों, हेलो दोस्तों, पंद्रह साल के मैरिज या पंद्रह साल के रिलेशन के बाद Actor Aamir Khan और उनकी वाइफ kiran Rao ने तलाक ले लिया है, सेपरेट हो गए हैं दोस्तों। दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, पूरा इंडिया, पूरा भारत शॉक्ड में है कि इन्होंने ऐसा डिसीजन क्यों लिया। हालांकि इन्होंने रीज़न तो नहीं बताया कि हमने ये क्यों डिसीजन लिया है, बट उनका कहना है कि हमें बहुत समय से प्लान कर रहे थे। दोस्तों इसको लेकर ट्रेंड करा दिया गया है ट्विटर पर, लव जिहाद आमिर खान, फातिमा को भी घसीटा गया है इसमें, फातिमा शेख जो दंगल में जिनको आपने देखा होगा। दोस्तों ये फैंस को बात हजम नहीं हुई है कि अचानक से ऐसा क्यों डिसीजन हुआ कि पंद्रह साल के बाद हमें तलाक जैसे डिसीजंस को लेना पड़ा। तो लोगों ने दोस्तों ट्विटर पे ट्रेंड करा दिया है, ट्रोल करना चालू कर दिया है फातिमा शेख को, लव जिहाद और आमिर खान को। दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि लोगों ने कहा क्या है। दोस्तों ये अजय देवगन फैन है, लिखते हैं next option for hashtag Aamir Khan. Sumit Prajapati हैं, लिखते हैं फातिमा पहले अपनी बेगम से तलाक लो लो मैं तभी निगाह करूंगी तुमसे, hashtag Aamir Khan, hashtag love jihad. ये कंगना रनावत हैंडल है, after Kiran Rao and Reena Dutta which is next option for hashtag Aamir Khan. बहुत बुरी तरह से ट्रोल किया जा रहा है दोस्तों। ये वन बाई ट्वेंटी है, लिखते हैं meanwhile Aamir Khan to Fatima after divorce. मैं आ रहा हूँ। सुमित कुमार लिखते हैं Reena Dutta marriage 1986, divorce 2002, Kiran Rao marriage 2005, divorce 2021, Fatima Sana Shaikh next for 15 years lease. बहुत गंदे तरीके से ट्रोल किया जा रहा है दोस्तों। शिव you x x हैं, ये लिखते हैं hashtag Aamir Khan prefer Fatima over Covishield slash Covaxin. Anaya लिखते हैं congratulations in advance Aamir Khan and Fatima Sana Shaikh, hope this relationship it will last a long time. I oppose conversion है, लिखते हैं Aamir Khan first married Reena Gupta, they had two children Ira Khan and Junaid Khan. Then he marries Kiran Rao, has a son named Azad Khan. This is a love jihad Bollywood style. Massive दोस्तों, मैसिव ट्रॉल किया गया है आमिर खान, फातिमा शेख और लव, लव जिहाद को, सबको मैच कर दिया गया है दोस्तों। एक तरफ तो रिलेशंस बची नहीं, तलाक हो गया, सेपरेशन हो गया, इस तरह की बातें अच्छी नहीं लगती हैं क्योंकि बुरे वक्त से गुजर रहे हैं, हमारा रिलेशनशिप टूट चुका है। बट ये कहीं ना कहीं उन फैंस, उन जनता की फीलिंग है जो जो इस डिसीजन पे अपना व्यू रखते हैं। दोस्तों, आप इस बारे में क्या सोचते हो मुझे ज़रूर कमेंट करिएगा और चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए।